एमए उत्तरार्ध के प्रिय बच्चों, कोरोना महामारी के कारण से आपकी जो नियमित कक्षाएँ लग रही थीं, उन्हें स्थगित करके और महाविद्यालयों को बंद कर दिया गया है। इस कारण से आज से पुनः हम वीडियो के माध्यम से आप लोगों को एमए उत्तरार्ध के सभी प्रश्न पत्रों के बचे हुए सिलेबस को पूरा करवाएँगे। लेकिन आपको सर्वप्रथम सिलेबस के संबंध में जान लेना चाहिए। प्रिय बच्चों, आप जानते हो एमए पूर्वार्ध में आपके चार प्रश्न पत्र थे, लेकिन एमए उत्तरार्ध में पाँच प्रश्न पत्र होते हैं। सामान्यतः इस परीक्षा में सभी प्रश्न पत्र तीन घंटों की अवधि के होते हैं और प्रत्येक प्रश्न पत्र सौ अंक का होता है। हो सकता है इस बार कोरोना महामारी के कारण से आपका प्रश्न पत्र तीन घंटे की जगह दो घंटे का कर दिया जाए, किंतु यह विश्वविद्यालय के अधीन है, उसका निर्णय है। प्रिय बच्चों, एमए फाइनल में कुल पाँच प्रश्न पत्र होंगे। उनमें से पांचवा जो कि आपकी दृष्टि से प्रथम प्रश्न पत्र होगा, उसको हम पंचम प्रश्न पत्र इसलिए कहते हैं क्योंकि एमए पूर्वार्ध में चार प्रश्न पत्र हो चुके हैं और एमए उत्तरार्ध के अंदर जो प्रथम प्रश्न पत्र है उसी को ही इसी कारण से पंचम प्रश्न पत्र के नाम से जाना जाता है। तो एमए उत्तरार्ध में पंचम प्रश्न पत्र एवं छठा प्रश्न पत्र, ये दो प्रश्न पत्र सभी वर्गों के लिए अनिवार्य होंगे। शेष तीन प्रश्न पत्र यानी सप्तम, अष्टम और नवम, ये जो तीन वर्ग हैं उनमें से उनके ए, आ, ई अथवा ई में से किसी एक ही वर्ग को चुनना होगा।
चूँकि आप नियमित छात्र हैं, लोहिया महाविद्यालय के छात्र हैं, इसलिए आपके जो निर्धारित निर्धारित प्रश्न पत्र हैं, मैं आपको बता देता हूँ। पंचम प्रश्न पत्र है निबंध, व्याकरण एवं अनुवाद का। जैसा कि मैंने पूर्व में बता दिया, यह अनिवार्य प्रश्न पत्र है। और छठा प्रश्न पत्र है शास्त्रीय साहित्य एवं काव्य। आपके आधुनिक साहित्य या वृत्त अध्ययन ये अभी लागू नहीं है, केवल साहित्य शास्त्र एवं काव्य ही आपको लेना है लोहिया महाविद्यालय के छात्रों को। वर्ग ए में जो साहित्य ग्रुप है, उसमें सप्तम प्रश्न पत्र जिसका नाम है संस्कृत काव्य शास्त्र। अष्टम प्रश्न पत्र में आपके नाटक एवं नाट्यशास्त्र नामक प्रश्न पत्र है, क्योंकि आपके अथवा में यहाँ पर आयुर्वेद, ज्योतिष एवं दैनंदिन पूजन विधि इस प्रश्न पत्र को भी दे रखा है, वह आपके सिलेबस में नहीं है। लोहिया महाविद्यालय के अनुसार नाटक एवं नाट्यशास्त्र ही आपको लेना है, उसी की पुस्तकें आपको पढ़नी है। अंतिम प्रश्न पत्र जिसको नवम प्रश्न पत्र के नाम से जाना जाता है, उसका नाम है प्राचीन काव्य। इसमें भी आपके ऑप्शन के अंदर कवियों का विशेष अध्ययन भी रखा गया है, लेकिन आपको उसमें प्राचीन काव्य का ही चयन करना है। वही हम आपको पढ़ा रहे हैं, पढ़ा चुके हैं। तो ये आपके पांच प्रश्न पत्र थे जो एमए उत्तरार्ध के अंदर आपके सिलेबस में निर्धारित है। आज हम जिस प्रश्न पत्र को प्रारंभ कर रहे हैं, जैसा कि आपको हमने आपकी कक्षाओं में निबंध, अनुवाद और वाक्यों में अशुद्धि संशोधन के कार्य करा दिए हैं, आज हम प्रथम प्रश्न पत्र अर्थात पंचम प्रश्न पत्र में जो लघु सिद्धांत कौमुदी का हिस्सा है, जिसमें आपके कृत्य, पूर्व कृदंत और तद्धित प्रकरण में अपत्याधिकार, शैक्षिक, ठगधिकार, भवनार्थक एवं मत्वर्थी प्रकरण को रखा गया है। इसी प्रकार से पंचम इकाई में लघु सिद्धांत कौमुदी में जो स्त्री प्रत्यय है उनको रखा गया है। अर्थात तृतीय, चतुर्थ एवं पंचम इकाइयों में आपके लघु सिद्धांत कौमुदी के कुछ हिस्सों को रखा गया है। आज हम आपको लघु सिद्धांत कौमुदी की तृतीय इकाई में निर्धारित जो कृदंत प्रकरण है, उसके विषय में आपको पढ़ाना प्रारंभ करेंगे। मैं इस विषय में आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ जो खंड ब है, अर्थात पंचम प्रश्न पत्र में जो खंड ब है, उसके अंतर्गत इकाई तीन, चार, पाँच में से दो दो सूत्रों की सोदाहरण व्याख्या पूछी जाएगी। खंड स में इकाई तीन, चार, पाँच में से सिद्धियाँ पूछी जाएँगी और खंड स में इकाई तीन, चार, पाँच में से किन्हीं पाँच पदों की सिद्धियाँ पूछी जाएँगी। क्योंकि सूत्रों को समझे बिना आपको कोई भी सिद्धि आ नहीं सकती, इसलिए हम आज से लघु सिद्धांत कौमुदी के निर्धारित प्रकरणों में से सूत्रों की व्याख्या करके उनको सोदाहरण समझाएँगे। अस्तु, आज हम इस विषय में, आपका जो सिलेबस है इसके विषय में जो महत्वपूर्ण बातें थीं उनको बता दिया है। अब हम अग्रिम जो वीडियो है उसमें आपको लघु सिद्धांत कौमुदी का प्रकरण, कृदंत प्रकरण जो है, उसमें भी जो कृत्य प्रक्रिया है उसको लेकर के समुपस्थित होंगे। तब तक के लिए आपको जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।